फेस्टिवल में मीठा खाते खाते आप बोर हो चुके होंगे, तो क्यों ना कुछ तीखा खाया जाए। तो इस दीपावली आप अपने मेहमान को खुश करने के लिए बनाइए आलू कुलचा मसाला, जिसे बनाने में कोई झंझट भी नहीं है और आलू हर घर में अवेलेबल होता है। तो चलिए बनाते हैं आज के मसालेदार रेसिपी। बट उससे पहले NAMASKAR, मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए बनाते हैं आज की नई और जायकेदार रेसिपी, जो कि कम बजट में और तो यहाँ पर सबसे पहले हम आलू लेंगे और आलू को अच्छी तरह से वॉश कर इसका छिलका उतार लेंगे। तो चलिए इसका छिलका उतार लेते हैं। तो देखिए मैंने इसका छिलका उतार लिया है और इसके सारे छिलके को हम वेस्ट होने नहीं देंगे, इसे हम पेड़ में डाल देंगे सूखने के बाद। फिर हम आलू को किसी चम्मच की हेल्प से बीच से कट कट कर लेंगे। आप चाहो तो आप फोक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने सारे में कट लगा दिया है। अब हम एक पैन लेंगे और पैन को गर्म होने देंगे। जब पैन गर्म हो जाए तब हम उसमें ऐड करेंगे सरसों ऑयल। सरसों ऑयल में खाना बहुत ही टेस्टी बनता है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ये हमारे लिए हेल्दी भी है। तो फिर हम तेल को गर्म होने देंगे और जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें छौंक लगाएंगे इलायची, लौंग, तेज़पत्ता, लाल मिर्च। ये सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, वहाँ से चेक कर लीजिएगा। जब इससे खुशबू आने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे ऑनियन और इसे जल्दी पकाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। फिर हम इसे कवर कर कर कुक करेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए प्याज भी ब्राउन हो चुका है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पोटैटो और इसे कुक करेंगे। और इसे जल्दी कुक करने के लिए हम फिर इसमें नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। याद रखिएगा हमने यहाँ पर दो बार नमक यूज किया है, एक प्याज में और एक पोटैटो में। और फिर हम इसे कवर कर कर ब्राउन होने तक कुक करेंगे। फिर हम एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और हल्दी को भी पकाएंगे, क्योंकि हल्दी पकना बहुत ही ज़रूरी होता है। और हल्दी को पकाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे, या फिर जब तक ये तेल ना छोड़ दे।
हल्दी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब आई मसाले की बारी। तो हम यहाँ पर धनिया, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे और इनका नाम हमने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। फिर हम इसे कवर कर कर भी कुक करेंगे और देखिए ये तेल छोड़ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। इसमें पानी हम ऐड करेंगे इसे कुक होने तक और इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। ये गरम मसाला घर का बना हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। ये आलू कुलचा मसाला आपको रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ या फिर चावल के साथ भी बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप चावल के साथ बनाना चाहते हैं तो ग्रेवी थोड़ा हल्का रखिएगा। अब इसमें उबाल आ चुका है। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा आलू कुक हो गया है या नहीं। तो देखिए आलू अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और फिर हम इसमें एक छौंक और लगाएंगे। एक छौंक लगाने के लिए हम एक कलछी लेंगे और उसे गर्म करेंगे। जब ये गर्म हो जाए तब हम इसमें घी ऐड करेंगे और इसे भी गर्म होने देंगे। जब ये गर्म हो जाए तब हम इसे अपने आलू कुलचा मसाला में ऐड कर देंगे और इसे कवर कर देंगे। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म आलू कुलचा मसाला। तो हम इसे सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे और इसे गार्निशिंग करने की भी ज़रूरत नहीं होगी। ये इतना देखने में सुंदर लगेगा ना कि मेहमान इस पर टूट पड़ेंगे। यकीन नहीं होता तो आप इस दीपावली ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि मेहमान खुश हुए या नहीं। तो इसे बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी और जो कि इंग्रेडिएंट्स सारे ये हैं, तो इसे आप नोट कर लीजिए या फिर मेरे वीडियो को बार-बार देखिएगा। I hope आपको मेरी ये वीडियो वाली रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इनका लुत्फ़ उठा सके। और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। Once again don't forget like and subscribe my channel. तो फिर मिलते हैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ भारत। Thank you for watching and NAMASKAR.